देश की सत्ता में जब से बीजेपी आई है तब से देशवासियों की आर्थिक स्थिति भले ही ना सुधरी हो, बीजेपी की आर्थिक सेहत जरूर सुधर गई है। सबसे ज्यादा चंदा बीजेपी को ही मिलता है, कोई दूसरी पार्टी बीजेपी के आसपास तक नहीं दिखाई देती और ये पार्टियों द्वारा घोषित की गई संपत्तियों को देखकर भी पता चलता है। एडीआर ने अपनी रिपोर्ट में बताया कि बीजेपी का खजाना भरता ही जा रहा है, जबकि देश की सबसे पुरानी पार्टी Congress पर कर्ज का बोझ बढ़ता जा रहा है। तो क्या है इस रिपोर्ट में?
केंद्र की सत्ताधारी बीजेपी की संपत्ति बढ़ती जा रही है। देश में जितने भी राजनीतिक दल हैं उन सभी की संपत्ति भी बीजेपी के बराबर नहीं बैठ रही है। Association for democratic reforms ADR ने 2019 से 2020 के बीच जो रिपोर्ट सार्वजनिक की है उसमें बताया गया है कि राष्ट्रीय दलों की कुल संपत्ति में बीजेपी का हिस्सा करीब 70 प्रतिशत है और सभी दलों की कुल संपत्ति को देखें तो ये 50 प्रतिशत से भी ज्यादा होता है। इस दौरान बीजेपी की ओर से चार हजार आठ सौ सैंतालीस करोड़ अठहत्तर लाख रुपए की संपत्ति घोषित की गई है, जो सभी राष्ट्रीय पार्टियों की कुल संपत्ति का करीब उनसठ दशमलव तीन सात प्रतिशत बैठता है। बीजेपी के बाद दूसरे नंबर पर जो नाम है वो भी चौंकाने वाला है, क्योंकि दूसरे नंबर पर बीएसपी है। बीएसपी की ओर से छह सौ अट्ठानवे करोड़ तैंतीस लाख की संपत्ति घोषित की गई है। बीएसपी की ओर से किया गया ये खुलासा इसलिए चौंकाता है क्योंकि बीएसपी की किसी भी प्रदेश में पिछले दस साल से कोई सरकार नहीं है, फिर भी बीएसपी की संपत्ति में इजाफा देखा गया है। पाँच सौ अट्ठासी करोड़ सोलह लाख रुपए की संपत्ति के साथ Congress सूची में तीसरे स्थान पर है। रिपोर्ट के अनुसार 2019 से 2020 के बीच सात राष्ट्रीय पार्टियों की संपत्ति छह हजार नौ सौ अट्ठासी करोड़ सत्तावन लाख रुपए और चवालीस क्षेत्रीय दलों की संपत्ति दो हजार एक सौ उनतीस करोड़ अड़तीस लाख रुपए थी। क्षेत्रीय दलों में समाजवादी पार्टी की संपत्ति सबसे ज्यादा पाँच सौ तिरसठ करोड़ सैंतालीस लाख रुपए रही। इसके बाद तेलंगाना राष्ट्र समिति ने तीन सौ एक करोड़ सैंतालीस लाख रुपए और अन्ना द्रमुक ने दो सौ सड़सठ करोड़ इकसठ लाख रुपए की संपत्ति घोषणा की। राजनीतिक दलों ने अपनी संपत्तियों के साथ साथ देनदारियों के बारे में भी जानकारी दी है। रिपोर्ट में बताया गया कि राष्ट्रीय और क्षेत्रीय पार्टियों की कुल देनदारियां या कर्ज एक सौ चौंतीस करोड़ तिरानवे लाख रुपए है और सबसे ज्यादा कर्ज Congress के ऊपर है। पार्टी पर उनचास लाख पचपन हजार रुपए का कर्ज है, यानी बीजेपी का खजाना भरा हुआ है तो Congress पर सबसे ज्यादा कर्ज है। DB live ki report.